Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 8.1 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। इन अ कंप्यूटर लैब, किसी कंप्यूटर लैब के अंदर there are three computers for every six students. हर छह बच्चों के लिए तीन कंप्यूटर्स रखे गए हैं, यानी छह बच्चे तीन कंप्यूटर्स को यूज करते हैं। How many computers will be needed for 24 students? तो 24 स्टूडेंट्स के लिए कितने कंप्यूटर्स की जरूरत पड़ेगी ये आपको बताना है। अब इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो कर सकते हैं रेशियो मेथड से और एक कर सकते हैं यूनिटरी मेथड से। मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगा। तो पहले रेशियो मेथड देखिए। यहां पे दो चीजें हैं, एक तो है कंप्यूटर और एक स्टूडेंट। तो कंप्यूटर और स्टूडेंट की रेशियो बना लेते हैं यहाँ पे। तो कंप्यूटर मैं ऊपर ले रहा हूं और नीचे ले रहा हूं मैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। अब ध्यान देना कंप्यूटर कितने हैं, कंप्यूटर है थ्री और स्टूडेंट्स कितने हैं सिक्स। अब ये कंप्यूटर और स्टूडेंट्स का रेशियो है थ्री बाय सिक्स का। अब यही रेशियो आगे तक भी चलेगा कि जिस तरह से अभी बच्चे यूज कर रहे हैं कंप्यूटर को, उसी हिसाब से आगे जो कंप्यूटर होंगे और उन पे जो बैठने वाले बच्चे होंगे उनकी जो काउंटिंग होगी वो भी रेशियो में ही होगी। तो आगे इसको इज इक्वल टू हम कर लेंगे और जो चीज़ यहाँ हमें निकालनी है, क्या निकालना है, हमसे पूछे हैं how many computers will be needed, computers कितने चाहिए। तो ऊपर जो जगह है ये कंप्यूटर की जगह है, नीडेड फॉर 24 स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स नीचे हैं तो 24 स्टूडेंट्स के लिए कितने कंप्यूटर चाहिए। ये मैंने बराबर इसलिए किया है क्योंकि ये इक्विवेलेंट रेशियो है, क्योंकि जिस तरह से अभी छह बच्चे तीन कंप्यूटर्स यूज कर रहे हैं तो आगे भी जो है ना इसी हिसाब से बच्चों का और कंप्यूटर का जो रेशियो है वो सेम रहेगा। अब यहां इसे सिंप्लीफाई करना बहुत आसान हो जाएगा। डिनोमिनेटर में देखिए आप, यहां सिक्स का 24 हो गया है, तो सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो 24 आएगा, ये हमें फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यानी जो बच्चे हैं ना वो चार गुना बढ़ गए हैं, छह से 24 हो गए हैं। तो जब यहां फोर से किया है तो यहां भी फोर करना पड़ेगा इक्विवेलेंट बनाने के लिए। तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। तो यानी जब बच्चे चार गुना बढ़ गए हैं तो कंप्यूटर भी चार गुना बढ़ेंगे, ये तीन से बारह हो जाएंगे। तो इसका आंसर है ट्वेल्व कंप्यूटर्स। तो ट्वेल्व कंप्यूटर्स की जरूरत पड़ेगी। ये तो हुआ रेशियो मेथड। अब इसी क्वेश्चन को मैं यूनिटरी मेथड से कर देता हूं। यूनिटरी मेथड में क्या होता है कि पहले हम एक चीज का निकालते हैं। हमें यहां दे रखा है कि छह बच्चे तीन कंप्यूटर यूज करते हैं, तो कंप्यूटर्स नीडेड फॉर सिक्स स्टूडेंट्स।
ये है थ्री। ध्यान रखना, जिस चीज़ को हमें निकालना होता है वो हम राइट साइड में रखते हैं, जो हमें दे रखी होती है वो हम लेफ्ट में रखते हैं। हमें कंप्यूटर्स निकालने हैं ना, तो कंप्यूटर को मैंने इज इक्वल टू के राइट साइड में रखा है। तो computers needed for six students, छह बच्चों के लिए तीन कंप्यूटर चाहिए। तो फिर हम नेक्स्ट लाइन में निकालेंगे कि एक बच्चे के लिए कितना कंप्यूटर चाहिए। तो नेक्स्ट में लिखेंगे computers needed for one student, ये हो जाएगा थ्री बाय सिक्स। ये जो वैल्यू यहाँ होती है लेफ्ट में, ये इधर जाके डिवाइड हो जाती है। वन का निकाल लिया हमने थ्री बाय सिक्स, हमें निकालना है ट्वेंटी फोर स्टूडेंट्स का। तो लास्ट लाइन में computers needed for twenty four students. अब ये तो एक का है थ्री बाय सिक्स, हमें ट्वेंटी फोर का निकालना है तो इसे मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर से करना पड़ेगा। इसे सॉल्व करते ही हमारा आंसर आ जाएगा। सिक्स और ट्वेंटी फोर आपस में कट रहे हैं, सिक्स वन ज़ा सिक्स होता है, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, थ्री फोर ज़ा ऊपर आ गया है ट्वेल्व। यहाँ भी आंसर ट्वेल्व ही आएगा क्योंकि ट्वेल्व कंप्यूटर्स की ही रिक्वायरमेंट होगी जब बच्चे चौबीस होंगे। वैसे भी प्रैक्टिकली भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि जब तीन कंप्यूटर छह बच्चे हैं, यानी कंप्यूटर का डबल बच्चे हैं, जितने कंप्यूटर हैं उससे डबल बच्चे हैं। यहाँ भी यही था कि जितने कंप्यूटर थे उनका डबल, जितने कंप्यूटर उनका डबल, बारह कंप्यूटर तो चौबीस बच्चे। आप इस क्वेश्चन को दोनों तरीके से कर सकते हैं, रेशियो मेथड से भी कर सकते हैं और यूनिटरी मेथड से भी कर सकते हैं। यूनिटरी मेथड में यह ध्यान देना होता है कि पहले हम एक चीज़ का निकालते हैं, एक चीज़ का निकालने के लिए डिवाइड करना होता है और ज़्यादा का निकालने के लिए फिर मल्टीप्लाई करना होता है। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।